बोलेवुड की बोल्ड अभिनेतरी रही मलिका शेरावत इस समय अपनी एक वीडियो को लेकर चर्चा में हैं सत्रह कांस फिल्म फेस्टिवल में पहुंची मलिका शेरावत एक पिंज्रे में फासी हुई नजर आ रही है सोशल मीडिया पर मलिका ने एक वीडियो पोस्ट किया है जिसमें वे एक पिंज्रे पर बंद दिखाई दे रही है दरसल वीडियो से मलिका भारत में वे शावृत्ती में फासी लड़कियों को आजाद करवाने की गोहार लगा रही है मलिका ने दुनिया भर के लोगों को संदेश भी दिया है मलिका शेरावत का पिंच्रे में बंद होने का मकसड बच्चों के साथ होने वाले अत्याचारों को बंद करने के खिलाफ है उन्होंने लॉक मी अप कैमपेन का हिसाब बन कर चाइल्ड ट्राइफिकिंग और प्रोस्टिटूशन के खिलाफ आवाज उठाई है इस मुद्धे पर दुनिया भर के लोगों का ध्यान खींचने का इससे बेहतर मौका नहीं हो सकता मलिका ने खुद को पिंच्रे में बंद करके ऐसी तस्वीर खेचाई मलिका ने कान में खुद को बारा है आट फीट के छोटी सी जगह में पिंच्रे में बंद किया और फ्री डॉलर गर्ल कैंपेइन से जुड़ने के लिए अपील भी की हैश अटाइक के साथ लोग इस बारे में सोशल मीडिया पर अपने वियू भी दे रहे हैं